हेलो फ्रेंड्स मैं संग्राम आप देख रहे हो रिसर्च रॉक्स ट्रावलिंग देशी और इस एपिसोड में मैं आपको एक्स्प्लोर करके दिखाने वाला हूं तीन बेसिक जैसे की माला स्ट्राउम, मुंसिपल हाउस और प्राग कासल एक्षिली वैसा सुना था बहुत कुछ इसके बारे में लेकर वैसा निकला नहीं है यहां ऐता ऐसा फील होगा गेट आप इंडिया अगया दिस इसमाला स्ट्राउंग गेट यह 17th सेंचुरी में बना था और इसे रोमन वेंपायर ने बनाया था और यह कनेक करता है ओल्ड सिटी को न्यू सिटी से और दिस इसमाला स्ट्राउंग डिस्टिक के नाम से जाना जाता है amazing scene and amazing architecture represent here in European and then some food courts are also available here and some entertaining and this is a municipal municipal house friends यह municipal house इंडिया के इसमें सोचा जाए तो Parliament और नगरपालिका का combination है कुछ भी विदायक या नया रूस आया तो पहले municipal house से पास होगा और फिर वो पब्लीक में circulate होगा लेकिन इस building का amazing construction है जो कि देखते ही बनता है कि अज़ आफ नगरप दो आफ़ए झाल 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 यह वो प्लेसे जहाँ पर रॉट्स्टार मुवी के एक सिन के शुटिंग हुई थी रंवीर कपूर परफॉर्म करने जाता है और उसे कुछ कुलिसमेन पकड़ के पीटते हैं झाल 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 और रॉक्स्टार मुवे का एक सीनिस रोड पर शूट हुआ है जैसे कि ये झाल जाल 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 झाल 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 और फ्रेंट्स वन फ्रेवरेट रॉक स्टार मुवी का ये सॉंग और काफी सारे सीन्स ये प्राग कासल और चर्चल बीच पर शूट हुए हैं और प्राग कासल और चर्चल बीच के इन बिट्वी जो भी एरिया है वहां पर झाल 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 प्राग कासल के इगजाट सामने प्राग कासल को आउट डोर एक्स्प्लोर करने के बाद मैं अंदर की जाते हो आप तो amazing architecture आपको दिखते ही बनता है k Practice al an ancient symbol of check state the most significant of check monuments and one of the most important culture institution in the Czech Republic जिसकी स्तापना हुई थी इस वी सन 900 में और इसे complete करने के लिए 100 साल लग गये मतलब 10th century में complete हुआ और some architecture renovate भी किया गया इसका 14th centuries में और reconstruct करने वाला famous Slovenia का architecture था Joseph Flicknick और accordingly Guinness book of the world record Prague Castle is the largest coherent crystal complex in the world और friends इसका almost area है 70,000 square meter तकरीबन अपने एक शहर के इतना अत्र, लिए अगया क।रा म आपशब्ल में आपकrा रठाड़े से नहर किया नहर क।रा टो वाल भी आपशान आपशफिष्स फेंग hai झाल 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 प्राक कासल नाइन सेंचुरीज में कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था तैन सेंचुरीज में मतलब सौ साल में कंप्लेट हुआ एंड उसके बाद चार सो साल के बाद सम् फेमस आर्किटेक्चर आप स्लोवीनिया स्लोवीनिया का था उसका नाम था जोसिफ प्लैकनिक और हजारों साल पहले बना हुआ कंस्ट्रक्शन आज भी जाकर देखो आप तो अमेजिंग लगता है ये प्रेंड से एक बात याद रखना है प्राक कासल में यह एंटर करते हो तो बड़ी लार्ज बैग लेकर नहीं आना आप जस्ट लाइक कॉलेज बैग या फिल कोई पर्स लेकर आ सकते हो लार्ज बैग एदी लाते हो आप तो वो आपको एंटरी अलाव नहीं करेंगे प्राक कासल इससराउंडिंग और पार्ट आफ नॉन फ्लाइट जोन तो इसलिए यहां पर आप ड्रोन कैमेरा बी लेकर नहीं आ सकते वो अलाव नहीं करेंगे आपको बट यू कैमेरा और गिंबल और वीडियो शुटिंग झाल आपको झाल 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 सो भाई लोग आज के लिए बस इतना ही क्योंकि प्राक कासल एक्सप्लोर करते वक्त बहुत ही जादा मेरा वीडियो की लेंध हो गई है सो मैं ये वीडियो यहीं स्टॉप कर रहा हूँ आने वाले वीडियो में मैं आपको प्राक कासल टू जान लिनन वाल और जान लिनन वाल के बाद डीनर एंड देन होटल गो बैक ये सब लोकेशन बताने वाला हूँ सो भाई लोग जाने से पहले सब्सक्राइब बेल आइकन एंड लाइक करना ना भूले तब तक के लिए जैहें बंदे मातर हूँ बन्सक्राइब झाल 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 को. झाल झाल